नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। लोकसभा चुनावों के बीच कांग्रेस पार्टी के लिए मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं। एक तरफ कांग्रेस पार्टी के बड़े नेता boxer vijender singh BJP में शामिल हो गए हैं, तो दूसरी तरफ जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा में ट्रक ड्राइवर थे उन्होंने कांग्रेस पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। राहुल गांधी पर वो जमकर बरस रहे हैं और कांग्रेस पार्टी पर तमाम तरह के आरोप लगा रहे हैं। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे बॉक्सर और कांग्रेस पार्टी के नेता रहे विजेंदर सिंह की, जो अब BJP में शामिल हो गए हैं। यानी चुनावी रिंग में कांग्रेस पार्टी ने एक बार फिर से पटखनी खाई है। जिस तरीके से boxer vijender singh अब BJP में शामिल हो गए हैं, सभी को राम राम कहते हुए उन्होंने BJP को ज्वाइन किया है।
राम राम सभी को। मैं boxer vijender singh और माननीय प्रधानमंत्री Narendra Modi जी, हमारे होम मिनिस्टर Amit Shah जी, अध्यक्ष जेपी नड्डा जी, तावड़े जी, मयंक जी के नेतृत्व में मैं आज BJP में अ, शामिल हो रहा हूं और एक तरह से कहते घर वापसी हो रही है मेरी। तकरीबन उन्नीस में मैं, मैं चुनाव लड़ा था और ऑलमोस्ट पाँच साल होने वाले हैं, अभी चार साल होने वाले हैं। तो अभी <laughs> अ, कहते कि इंग्लिश में कहावत है गुड टू बी बैक, तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। और जिस तरह से मान सम्मान खिलाड़ियों का देश विदेश में बढ़ा है वो काबिले तारीफ है। जैसे हम बाहर यूके में फाइट करने जाते थे, दुबई में फाइट करने जाते थे, आयरलैंड में फाइट करने जाते थे, तो कई बार एयरपोर्ट पर अ, बहुत सारी चीज़ें होती थी, लेकिन जब से हमारी BJP सरकार आई है, Modi Govt आई है, तब से एक बहुत सरल और कहते बहुत आसान तरीके से हम कहीं भी आ जा सकते हैं। जो मान सम्मान इस गवर्नमेंट में मिला है तो खिलाड़ी उसके लिए अ, बहुत धन्यवाद करते हैं Modi साहब का, BJP गवर्नमेंट का। और मैं चाहूँगा कि इस गवर्नमेंट में रहकर मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का भला कर सकूं, लोगों को सही राह दिखा सकूं। और अ, मैं पहले वाला विजेंदर हूं और जो भी मेरे को लगेगा गलत है, गलत को गलत कहूंगा, सही को सही कहूंगा। जय हिंद, जय भारत।
तो ये बड़ी खबर है और कांग्रेस पार्टी के लिए बहुत बड़ा झटका इसे माना जा रहा है, क्योंकि जिस तरीके से कांग्रेस पार्टी ने ये तैयारी कर ली थी कि उन्हें मथुरा से टिकट दिया जाएगा, लेकिन इन सब के बीच ओलंपियन मुक्केबाज और कांग्रेस पार्टी के नेता रहे विजेंदर सिंह ने BJP को ज्वाइन कर लिया है। इस मौके पर उन्होंने साफ तौर पर प्रधानमंत्री Narendra Modi और केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah की तारीफ करते हुए BJP को ज्वाइन किया है और कहा है कि ये एक तरीके से मेरी घर वापसी हो रही है। तो उन्होंने इसे घर वापसी कहा है और कहा है कि खिलाड़ियों का मान सम्मान Modi सरकार में बढ़ा है, अब हम विदेश में भी आसानी से आ जा सकते हैं। मैं पहले वाला विजेंदर हूं, जो गलत लगेगा उसे गलत कहूंगा, जो सही लगेगा उसे सही कहूंगा। ये उन्होंने BJP में ज्वाइन होने के बाद अपना बयान दिया है। प्रधानमंत्री Narendra Modi उनके शासन काल की तारीफ करते हुए खिलाड़ियों को मान सम्मान दिया गया है, खिलाड़ियों का मान सम्मान बढ़ा है, ये तमाम बातें उनकी तरफ से कही गई हैं। तो दिल्ली में BJP महासचिव विनोद तावड़े, दिल्ली विधानसभा में विपक्ष के नेता और दक्षिणी दिल्ली से पार्टी के उम्मीदवार रामवीर सिंह बिधूड़ी की मौजूदगी में Vijender Singh ने BJP की सदस्यता ग्रहण की है, जिसकी तस्वीरें सामने आई हैं जब BJP को वो ज्वाइन कर रहे हैं। और लगातार पिछले कुछ दिन से ये खबरें चल रही थी कि कांग्रेस उन्हें मथुरा से जो एक्ट्रेस हैं हेमा मालिनी, उनके खिलाफ चुनावी मैदान में उतार सकती हैं। इस तरह की खबरों के बीच Vijender Singh ने ये बड़ा फैसला ले लिया है। जिस तरीके से सोशल मीडिया पर भी वो लगातार जो है ट्वीट कर रहे थे, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं लग रहा था कि वो इस तरीके से पाला बदल लेंगे, लेकिन अचानक से जो उन्होंने फैसला लिया है उसने कहीं ना कहीं कई राज्यों में जो जाट समुदाय है उसमें कहीं ना कहीं एक बड़ी संख्या में सीटों पर राजनीतिक प्रभाव वो डाल सकते हैं। इस तरीके की खबरें भी आ रही हैं, क्योंकि Vijender Singh ओलंपियन मुक्केबाज हैं, लेकिन वो जाट समुदाय से ताल्लुक रखते हैं, जिसका हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और राजस्थान में बड़ी संख्या में सीटों पर राजनीतिक प्रभाव है। और Vijender Singh ने अगर उनके राजनीतिक सफर की बात की जाए तो 2019 का लोकसभा चुनाव दक्षिणी दिल्ली सीट से कांग्रेस के टिकट पर लड़ा था, लेकिन उन्हें हार का सामना करना पड़ा था। उन्होंने 2008 में बीजिंग ओलंपिक्स में मुक्केबाजी में कांस्य पदक जीता था। उन्होंने कई अन्य अंतर्राष्ट्रीय कंपटीशन में भी देश के लिए पदक हासिल किए हैं। लेकिन इन सब के बीच अगर उनके राजनीतिक करियर की बात की जाए तो Vijender Singh ने इसे घर वापसी कहा है।
काफ़ी एक्साइटेड हूँ और आज भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुआ हूँ और 19 में मैंने कांग्रेस से चुनाव लड़ा था, लेकिन मैं चाहता हूँ कि मैं देश के विकास, देश की तरक्की के लिए भारतीय जनता पार्टी से जुड़ा हूँ और मैं इसके लिए लोगों का भला कर सकूँ।
खिलाड़ियों को लेकर Modi सरकार में काफी द्वेष भी देखा गया, आपने खुद प्रदर्शन भी जंतर मंतर पर जो रहा उसे कैसे देख रहे हैं कि BJP ज्वाइन कर लिया है ऐसे में?
जी हाँ, बिल्कुल। मैं कहते पहले भी कहते जो गलत को मैंने अभी स्टेज पे बताया कि मैं गलत को गलत कहूँगा, सही को सही कहूँगा और मैं चाहूँगा कि इसमें भारतीय जनता पार्टी में मैं शामिल होकर बहुत सारे खिलाड़ियों का भला करूँ।
तमाम।
लगातार कांग्रेस पार्टी से अपोजिशन से नेता छोड़कर BJP में आ रहे हैं, कांग्रेस में क्या कमी आपको लग रही है कि अपोजिशन
हम्म। ओके। जी, वो तो कांग्रेस वाले बताएंगे, मैं तो अभी BJP में शामिल हो गया तो BJP का हो गया हूँ, तो वो लोग बताएंगे क्या कमी है इसमें।
आप आगे कुछ एक्सपेक्ट कर रहे हैं BJP से, Modi सरकार से?
नहीं जी, हम देश सेवा करना चाहते हैं।
कि ये एक तरीके से मेरी घर वापसी हुई है। तो जाहिर तौर पर कांग्रेस पार्टी के लिए खास तौर पर हरियाणा में और पश्चिमी उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो एक बहुत बड़े झटके के तौर पर Vijender Singh का BJP में शामिल होना माना जा रहा है। लेकिन वो भी प्रधानमंत्री के नेतृत्व, उनकी नीतियां, उनके कार्यों से प्रभावित हैं, ये साफ तौर पर उन्होंने कहा है। तो इस तरीके से Vijender Singh जो अभी तक राहुल गांधी के साथ कदम से कदम मिलाते नजर आए हैं, जो कांग्रेस पार्टी के तारीफ करते आए हैं, लेकिन अब वो उन्होंने चुनावों के ठीक पहले अपना पाला बदल दिया है और वो BJP में शामिल हो गए हैं, जो जाहिर तौर पर चुनावी लिहाज से एक बहुत बड़ी खबर है। और कहां से अब BJP उन्हें चुनावी मैदान में उतारेगी, ये सवाल है कि BJP में आ गए हैं तो BJP क्या उन्हें अपना उम्मीदवार बनाने के लिए तैयार है, ये कहीं ना कहीं देखने वाली बात होगी। तो एक तरफ इस तरीके से नेताओं के पाला बदलने का दौर जारी है और कांग्रेस पार्टी के लिए चुनावी रिंग जो ये तैयार हुई है, इसमें एक और कहीं ना कहीं बहुत बड़ा झटका कांग्रेस को लगा है, राहुल गांधी को लगा है। लेकिन वहीं पर दूसरी तरफ मैं आपको ये बता दूं कि जो भारत जोड़ो न्याय यात्रा कांग्रेस पार्टी के नेता राहुल गांधी ने निकाली और उसमें जो ट्रक कंटेनर भेजने वाले मालिक हैं, उन्होंने आरोप लगाया है कि उनकी गाड़ियों के किराए का पैसा नहीं मिला है, यानी जो गाड़ियां उनकी लगी थी, जो ट्रक लगे थे, उनका पैसा उन्हें अभी तक नहीं मिला है। और पैसा मांगने पर उन तमाम लोगों को, उन मजदूरों को, उन कंटेनर मालिकों को तरह-तरह की धमकियां दी जा रही हैं और उन्हें यह कहा जा रहा है कि हम देख लेंगे कि तुम क्या हमारा बिगाड़ दोगे। ये कांग्रेस पार्टी के नेताओं के बोल हैं और साफ तौर पर जो कंटेनर ड्राइवर हैं, ट्रक ले जाने वाले मालिक, उनकी दरअसल शिकायतें सामने आई हैं और दिल्ली की ट्रांसपोर्ट कंपनी पर पेमेंट नहीं देने का आरोप उन्होंने लगाया है। हालांकि इसको लेकर उन्होंने यूपी के बुलंदशहर में शिकायत पुलिस में दर्ज कराई है और ट्रांसपोर्टर्स ने इस मामले में आरोप लगाया है कि गाड़ी मालिक इस मामले का राजनीतिकरण कर रहे हैं और उन्होंने उनका माल रोक रखा है। ये तमाम बातें उन ट्रक ड्राइवरों की तरफ से कही गई है और साफ तौर पर वो ये कह रहे हैं कि हम भारत जोड़ो न्याय यात्रा में गए थे, आ, उससे पहले भी जो भारत जोड़ो यात्रा निकली उसमें भी हम गए थे और हमारा कई कई लाख रुपए का पेमेंट रुका हुआ है और जब हमने जो दिल्ली के जो ट्रांसपोर्टर हैं अनिल कौशिक और मनोज सिंह, इनका नाम भी उन ट्रक मालिकों ने लिया है और कहा है कि जब हमने उनसे पेमेंट मांगी है तो वो हमें धमकियां दे रहे हैं। ये बड़ी बात उनकी तरफ से कही गई है कि जान से मारने की धमकी हमें दी जा रही है भुगतान मांगने पर। अब उन्होंने साफ तौर पर यह कहा है कि हमारे पास रास्ता सिर्फ कोर्ट का बचा है, हम कोर्ट जाएंगे और अपना पैसा हमें चाहिए। ये साफ तौर पर उनकी तरफ से कहा गया है। तो कहीं ना कहीं जो नाम सामने इस मामले में जो ट्रांसपोर्ट के मालिक हैं अनिल कौशिक, जब उनका नाम सामने आया है तो उन्होंने कहा है कि ड्राइवर जो है बिना बात के विवाद खड़ा कर रहे हैं और इस तरीके से खुद को बचाने की कोशिश, लेकिन भुगतान उनका नहीं किया गया है। तमाम जो अलग-अलग ड्राइवर हैं वो अलग-अलग भुगतान की बात कर रहे हैं। किसी का एक लाख का पेमेंट है तो किसी का तीन लाख का पेमेंट है, ये रुका हुआ है और जब उनसे पेमेंट मांगा जा रहा है तो इस तरीके से कांग्रेस पार्टी की तरफ से उन्हें धमकियां मिल रही है, ये जानकारी भी उनकी तरफ से दी गई है। तो कुल मिलाकर कांग्रेस पार्टी चारों तरफ से घिरी हुई है। कांग्रेस पार्टी के जो बड़े लीडर हैं, जो पार्टी का बड़ा चेहरा इन चुनावों में अलग-अलग राज्यों में हो सकते हैं, वो एक-एक करके पार्टी छोड़ रहे हैं। हालांकि पाला बदलने का दौर शुरू हो गया है, लेकिन Vijender Singh का कांग्रेस पार्टी को छोड़कर अचानक BJP में शामिल होना ये जाहिर तौर पर बहुत बड़ा नुकसान हरियाणा में खास तौर पर कांग्रेस पार्टी को कर सकता है। तो वहीं BJP के लिए ये एक बहुत बड़ा फायदा पहुंचा सकता है। लेकिन देखने वाली बात यह होगी कि boxer vijender singh को कहां से BJP टिकट थमाती है, कहां से उन्हें उम्मीदवार बनाती है। तो वहीं अब ट्रक मालिकों ने भी कांग्रेस पार्टी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। अब कोर्ट में घसीटने की धमकी साफ तौर पर इन ट्रक मालिकों ने दी है। अगर कांग्रेस पार्टी वक्त पर उनका भुगतान नहीं करती है तो, तो साफ तौर पर यह कांग्रेस के लिए कहीं ना कहीं मुश्किल एक तरीके से इस पूरे मामले को लेकर बढ़ती जा रही है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।